ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं सिंग रासी वालू हो जाओते यार क्योंकि अब आपको धनकी देवी माल लक्षमी के असिरवास से तीन फरवरी से नौ फरवरी यानिकिन साथ दिनों में मिलने वाली हैं बड़ी तूफानी खबर जैनुस तो आपको बता दे माल लक्षमी के असिरवास से आपके लिए तीन फरवरी से नौ रहे धन योग, महलक्षमी योग, अमरत सिद्धियोग और दो राज योग में इन सात दिनों में बड़ा परिवर्तन होगा जैं दोस्तो आपको बता दें, ग्रहन लक्षमी के सिर्वास इन सात दिनों में आपके लिए राज योग का निर्माण कर रही हैं, जिससे कि यह समय के लिए अतियंत भग्याशाली और बहुती सुब समय रहने वाला है जा दोस्तो मालक्षमी का सिर्वास से इने साते दिनों में आपको एने को प्रिकार की बड़ी-बड़ी खुसकबरी बड़ी-बड़े लाब धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने व वीडियो को सुरू से लेकर अंतर तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें को कि इस वीडियो में आपके तीन फरवरी से नौ फरवरी यानिकिन साथ दूनों के संपूर्ण और बिल्कुल सटीक रासी फल्क के बारे में बताएगे ज़ा दोस्तों वीडियो को आगे सुरू करें सब दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मालाक्षमी के अस्यरवासयापके लिए तीन फरवरी से नौ फरवरी यानिकिन साथ दिनों का यह महत्पपून समय दोस्तों यह समय ग्रह गोचर पून रूप से आपके पक्ष में हैं आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत वेशशक्त बनेगी आलस छोड़कर पूरे मनो योग से अपने लक्षय को पूरा करने में आप शंगलन रहेंगे युवा वर्ग अपने केरियर के पृती पून एकागर चित रहेंगे और सफलता भी अवश्य ही प्राप्त करेंगे दोस्तों साथिसाथ आप लोग कैसे भी परिस्तिती में शामान्य रहते हैं आप अपने कर्म वे प्रुशार्थ के माध्यम से अपनी उपलब्दियों को हासिल कर लेंगे शंतान के विद्या अध्यन से संबंदित कोई महत्पपून कर रहें शंपन होगा दोस्तों साथिसाथ उधार दिया हुआ पैसा प्राप्त करने के लिए अब उचित अवशर हैं इसलिए आप प्रियासरत रहें बच्चों से संबंदित कोई समस्या हल होने से बहुत अधिक आपको रहत महसूस होगी किसी नज़िदीक रिष्टिदार से पुराने मतभेद दूर होकर संबंद पुने सोहार्द पूर्ण बनेंगे साथ साथ पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्त संबंदित परिसानियों में ऐ प्रतियासित सुधार आने से स्वैम को आप उरजावान महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास वे पराक्रम से अपने कार्यों को पूरा करने में आप शक्षम रहेंगे घर में किसी धार्मिक आयोजन संबंदित योजना भी बनेगी दोस्तों साथ साथ अगर कोई भवन निर्मान संबंदि कार्यों रुका हुआ हैं तो अब इस समय उसका पूरा होने के योग बन रहे हैं साथ साथ किसी प्रोपर्टी को खरीदन संबंदी योजनाय भी बनेंगी आपका वैज्यानिक दरश्टिकोन तता उन्नत सोच आपके घर तता व्यवशाय दोनों में समांजस बना कर रखेगी दोस्तों साथ साथ यह समय प्रोफेशनल पढ़ाई में अध्यनरत विद्यार्तियों को उचित सफलता प्राप्थ होगी आप अपने लक्षे के प्रती पूर्ण रूप से एकागरचित काम करने में सफल रहेंगे भूमी या वाहन के लिए रण लेने की भी योजनाई बनेंगी परंतु जल्द ही आप उसे चुकता करने में भी सक्षम भी रहेंगे दोस्तों साथ साथ यह समय दूसरों के मामलों में हस्त छेप आप ना करें जिसकी वज़े से एक कारण ही लोग आपके खिलाफ हो जाएंगे बिना पड़े किसी भी कागज या फिर दस्तावेज पर आप हस्ताक्षर ना करें साथ ही क्रोध वे गुस्से पर अंकुस रखना आपके लिए अतियावशक है साथ साथ इस्तियों को मजबूत करने के लिए किसी अनुचित कारण का सहरा आप ना लें अन्य था कोई परिशानी उत्पन हो सकती है कोई व्यक्ति आपसे चिकनी चुपड़ी बाते करके आपक कोई गुप्त बात निकल वा सकता है इसलिए आप साथ इसाथ साथ किसी के साथ भी बात चीत करते समय बहुत अधिक ध्यान रखें कि आपकी किसी नकारात्मक बात से संबन्द बहुत अधिक खराब हो सकते हैं महिलाएं विपरीत लिंगी विक्तियों के साथ बात चीत के दोरान सावधानी बढ़तें किसी प्रकार की बदनामी भी हो सकती है दोस्तो साथ यह समय नकारत्मक प्रवर्ति के लोगों से आप दूरी बना कर रखें क्योंकि उनके द्वारा समाज में आपके खिलाफ कुछ गलत फैमिया उत्पन करने की योजनाएं बन सकती हैं कभी कभी गुस्से में आप आक्रमक रुख अपना लेते हैं जिससे आप अपने लिए ही परेशानिया खड़ी करते हैं अपने इस वेवार पर थोड़ा आप कंट्रोल करें दोस्तों सात्य सात यह समय कभी कभी किसी नकारत्मक परस्तितियों के उत्पन होने से विचलित और निरास भी आप हो सकते हैं फिजूल खर्ची पर भी नियंतन रखना आपके लिए अतियावशक है रूपे पैसे के लेन देन के मामलों में किसी पर भी भरोसा आप ना करें किसी रिष्टेदार से सम्बंदित ऐ प्रिय समाचार प्राप्त होने से मन काफी उदास रहेगा दोस्तों साथ साथ यह समय किसी लापरवाई की वज़े से पैसा बरबाद हो सकता है इसलिए आप सावधान रहें बहतर होगा कि कोई भी निर्णे लेने से पहले अनुबवी व्यक्ति की सला आप अवस चलें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती पतनी के बीच चल रही गलत फैमिया दूर होंगी साथ ही किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति से भी मुलाकात हो सकती है परिवारिक परिस्तितियां पूर्णतें पक्ष में रहेंगी घर के बड़े बुजुर्गों का अशिरवाद वे सयोग घर के वातावरण को शुकद में बना कर रखेगा दोस्तों साथि साथ यह समय विपरीत परिस्तितियों में जीवन साती का पूर्ण सयोग आपको प्राप्त होगा प्रेम संबंद भी मर्यादित रहेंगे दोस्तों साथि साथ यह समय परिवार में सुक्सान्ति का वातावरण बना रहेगा मितरों के साथ परिवारिक गैट टुगेदर प्रसंधा वे नई उरजा आपको प्राप्त करेगी जिस से परिवार में खुसनुमा वातावरण रहेगा और आपके प्रेम संबंद भी बहुत अधिक मजबूत होंगे दोस्तो बात अगर आपके करियर और वैवसाई की करें तो यह समय वैपार में कुछ परेशानिया महसूस होंगी नए तथा अजनभी लोगों पर आप विश्वास ना करें तथा अपने निर्णे को ही प्रात्मिक तादें कोई नजदी की यत्रा संपन भी हो सकती है जो आपके लिए बहुती लाबदाएक साबित होगी नोकरी पेशा व्यक्ती अपने ऑफिस में अपना उचित वैवार बना कर रखें दोस्तों साथि साथ वैपार को पुनहें उठाने के लिए आप भरसक प्रियास और परिश्रम करेंगे आनसिक रूप से आपको सफलता विप्राप्त होगी परन्तों कुछ विरोधा भासी प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें नौकरी में लक्षे को पूरा करने के लिए बौस वे अधिकारियों का दवाब बना रहेगा किसी प्रिकार के तनाव वे टकराव होने की इस्तिती बन रही है परन्तों अगर आप धहरे और सैयम से काम लेंगे तो परिस्तितियां उन्हें सामान ने हो जाएंगी किसी अनुबवी वेक्तिक की सला आपको मुस्किल प्रिस्तितियों से निकानने में आपकी मदद करेगी दोस्तों साथी साथ वेपार में भہुत अधिक आपको मेहनत और परिश्रम करने की आअश़क्ता है यह समय आपको कुछ शकारात्मक प्रणाम भी प्राप्त होंगे तता विस्तार संबंदी कुछ नई योजनाई भी बनेंगी परंतु अपने काम के क्वालिटी पर और अधिक आपको ध्यान देने की आवश्चकता है जिस पर इस समय कुछ विचार विमस भी होने की संबावना हैं परंतु पार्टनर तता करमचारी की हर गतिविदी तता क्रिया कलाप पर नजर रखना आपके लिए अति आवश्चक है आपकी वेपारी के सूचनाई भी लीक हो सकती हैं परंतु आपका पूर्ण रूप से समर्पित भाब, कारोबार और नोकरी में आपको कुछ अच् भी फस सकता हैं सावधान रहें दोस्तो बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय वहन बहुती आप सावधानी पूर्वक चलाएं किसी प्रकार की चोट या फिर दुरगटना के योग बन रहे हैं हलकी फुलकी मौसमी बीमारी जैसे खांसी जुखाम आपको रह सकता ह इसमें किसी भी प्रकार की आप लापरभाई ना वरतें तनाव अवसाद वे मौसमी बीमारियों से थोड़ा आप बच कर रहें अपनी दिंचरिया और खानपान को विवस्तित रखें दोस्तो साथ साथ कुछ समय से चल रही स्वास्थ संबंदित परिसानियों से यह समय आप कुछ समय मेडिटेशन में व्यतित करें ऐसा करना आपके स्वास्थ के लिए बहुती अच्छा रहेगा